geranium, रोज़, ये सभी कटिंग से ग्रो हुए हुए इंग्लिश आई भी हुई है। ये विंका, ये भी कटिंग से ग्रो किया हुआ है। और अभी ये देखिए स्थल कमल, इसमें भी नई ग्रोथ शुरू हो चुकी है। हेलो फ्रेंड्स, मार्च का महीना शुरू हो चुका है और धीरे धीरे करके विंटर में खिलने वाले सभी फूल अब मुरझाने शुरू हो जाएँगे। तो अब यही एकदम मार्च का महीना परफेक्ट टाइम होता है जब हम अपने गार्डन में कटिंग से ऐड करें गर्मियों में खिलने वाले कुछ परमानेंट पौधे जो मतलब आपके गार्डन में सालों साल बने रहेंगे। क्योंकि ये जितने भी पौधे मैं अभी आपको दिखा रही हूँ ये सभी सीजनल है। डायंथस फिर भी एनुअल तो ये दो या दो साल तक आराम से आपके गार्डन में रह सकता है। अदरवाइज़ बाकी सभी ये पौधे जो हैं ज़्यादा से ज़्यादा maximum four to five month April end तक हो सकता है इसमें फ्लावरिंग हो, लेकिन मैं कुछ ऐसे प्लांट्स शेयर करूँगी जो परमानेंट है। जैसे देखिए ये पिंक रोज़ जो स्टैंडर्ड रोज़ है मेरे गार्डन का, और इसे मैंने कटिंग से ही ग्रो किया है और इसकी वीडियो मैंने आपके साथ शेयर की थी। देखिए कितना अच्छे से चल रहा है। तो आज ऐसे ही आ, कुछ प्लांट्स मैं आपके साथ शेयर करूँगी, क्योंकि अब ये सभी पौधे देखिए अपने डोरमेंट पीरियड से बाहर आ गए हैं और जेट्रो जेट्रोफा में तो फ्लावरिंग भी शुरू हो चुकी है। आ, कितनी अच्छी कंडीशन में है। कनेर में भी बर्ड्स आ गए हैं। अलमांडा में ये देखिए सब अपने डोरमेंट पीरियड से अब आ, सारी पत्तियाँ इनकी झड़ चुकी थी। उस समय ऐसे लगता है जैसे ये सूख चुके हों, लेकिन अब देखिए इनमें नई पत्तियाँ आने लगी हैं। और यही टाइम है जब मैं इनमें कटिंग करूँगी। कटिंग इसलिए भी ज़रूरी है क्योंकि ये इनमें बहुत सारी अब ब्रांचेस और हैवी फ्लावरिंग भी लाएगा। ये देखिए कनेर में भी बड्स बनने लगी हैं। ये कनेर में बड्स आ चुकी हैं। इसके साथ साथ ये डबल चांदनी का पौधा, इसको मैं कई बार आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ। इसमें भी अब बड्स आनी शुरू हो चुकी हैं। और ये जितने भी पौधे हैं ये एक बार अपने आप ले आए तो ये सालों साल आपके पास ऐसे ही बने रहेंगे। बस जो जाड़ों का टाइम होता है, इनका डोरमेंट पीरियड होता है, उस समय एकदम इनकी ग्रोथ रुक जाती है और ये ऐसे लगते हैं जैसे सूख चुके हों। ये देखिए, ये geranium की जो कटिंग मैंने लगाई थी, जो मैं नैनीताल से लेके आई थी, वो भी कितनी अच्छी से ग्रो हो रही है। तो इस समय आप geranium को भी कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। ये भी परमानेंट पौधा है, लेकिन जाड़ों के टाइम पे फ्लावरिंग करता है, लेकिन ये परमानेंट पौधा है। देखिए और कितनी अच्छे से कटिंग ग्रो हो चुकी है। मैं इसका वीडियो आपके साथ शेयर कर चुकी हूँ।
लिंक दे दूँगी डिस्क्रिप्शन में। ये मैंने विंका का एक लगाया है, ये भी देखिए अच्छे से ग्रो हो रहा है। विंका भी इस बार मेरे पास पूरे जाड़ों भर रह चुका है, मतलब इस साल काफ़ी देर तक रहा है। इस समय जो इसका जो मदर प्लांट है उसमें तो देखिए कितनी अच्छी फ्लावरिंग हो रही है। अब देखिए इतना घना और बुशी बन चुका है विंका का पौधा। तो इस समय विंका को भी आप बहुत ही ईजिली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। अगर आप इस समय कटिंग लगाएंगे और कुछ बातों का अगर आप ध्यान रखेंगे तो हंड्रेड परसेंट आपकी कटिंग सक्सेसफुल होगी। ये देखिए मैंने गुलाब की कुछ और कटिंग लगाई हैं और इसमें भी न्यू लीव्स आ चुकी हैं और ये अच्छे से चल रहा है। पास में मेरा वही इंग्लिश आईवी जो मैं नैनीताल से लाई थी वो भी अच्छे से ही चल रहा है अभी तक। तो ये सारे प्लांट्स जो हैं ये मेरा बंदर ने तोड़ दिया था, ये जो गुलाब का ये वाला पौधा था तो मैंने कटिंग लगा दी। और ये है जो स्थल कमल नहीं होता है, इसकी कटिंग मैं कहीं से लेके आई थी। देखिए लीव्स तो आनी शुरू हो चुकी है, होपफुली ये मेरी कटिंग ग्रो हो जाएगी। तो मार्च के महीने में अगर आप कटिंग से अगर इन जो जितने भी परमानेंट पौधे हैं इसके साथ साथ जैसे अगर आपको आपके अपने गार्डन में गुलदाउदी के कलर ऐड करने हैं उसे भी ऐड कर सकते हैं। ये देखिए ये भी आमंडा की वाइन है और ये पूरी सूख चुकी थी, एक भी लीफ नहीं थी, लेकिन अब इसमें छोटी छोटी सी जो नई लीव्स आने लगी हैं। और इग्जोरा, मधुमालती सब में अच्छी ग्रोथ शुरू हो चुकी है। और मेरा जो ये राखी बेल है इसमें तो बर्ड्स भी आ चुकी हैं। तो ये जितने भी पौधे मैं आपको दिखा रही हूँ ये सभी परमानेंट है। अगर आप इनको कटिंग से अपने गार्डन में इस समय ऐड करें तो ये हमेशा आपके पास बने रहेंगे और हर साल आपके को फूल देते रहेंगे। और ये अप्रैल से लेके मोस्टली अक्टूबर नवंबर तक इन सभी में फ्लावरिंग होती है, तो इनका फ्लावरिंग का जो पीरियड है वो भी काफ़ी लंबा होता है। अब मैं बात करूंगी कि आप कटिंग कैसे लें, कब लें और किस तरह की कटिंग आप लें। तो जब तक आपके पौधों में नई ग्रोथ आपको नहीं दिखाई देने लगे, जैसे ये टिकोमा वाइन है, अब इसमें नई ग्रोथ शुरू हो चुकी है, तब तक आप कटिंग से उसे ग्रो नहीं करें, क्योंकि जब इसमें नई आपको ग्रोथ दिखेगी इसका मतलब रूटिंग हार्मोन्स उस समय बहुत अच्छी एक्टिव फॉर्म में होता है। और अपने कटर को ज़रूर अच्छी तरह से सैनिटाइज़ कर ले, किसी भी डिटॉल से या हैंड सैनिटाइज़र से, जैसे मैं हाइड्रोजन पेरोक्साइड का यूज़ करती हूँ। फिर इस समय प्रूनिंग भी बहुत ज़रूरी होती है। प्रूनिंग हम इसलिए भी करते हैं जिससे हमारा जो प्लांट है उसमें मल्टीपल ब्रांचेज आएँ और वो बुशी बने और उसमें बहुत सारी अच्छी फ्लावरिंग हो। तो प्रूनिंग के लिए आपको सेलेक्ट करना है कि आपको पौधे की हाइट कितनी रखनी है। और प्रूनिंग आप तब तक अपने इन परमानेंट पौधों में ना ही करें, या तो आप अक्टूबर में लास्ट कर दें प्रूनिंग। जैसे अक्टूबर के टाइम पे मैंने अपने टिक, टिकोमा में और अलामांडा में एक बार कटिंग की थी और अब इस समय मैं फिर से प्रूनिंग कर रही हूँ जिससे जो इसकी ग्रोथ है उसको थोड़ा इन्हांस किया जाए, मल्टीपल ब्रांचेस इसमें आए। देखिए इसमें तो फ्लावरिंग भी शुरू हो गई है जेट्रोपा में, लेकिन मैं फिर भी इसे कट करूँगी क्योंकि क्या होगा धीरे धीरे इसकी नहीं तो ग्रोथ ऊपर की तरफ बढ़ती रहती है और ये पौधा क्योंकि पॉट में लगा है उस बहुत लंबा हो जाएगा। तो कटिंग और प्रूनिंग के बाद ये बहुत ज़रूरी है कि जहाँ से भी आप कटिंग ले रहे हैं उस जगह पे आप कुछ भी अगर आप हल्दी लगाएँ या मैं जैसे फंजीसाइड लगा रही हूँ, कोई भी एक फंजीसाइड ज़रूर लगाइए, जिससे ये क्या होता है डेड हेडिंग की जो डाई बैक की प्रॉब्लम होती है वो नहीं होती है। नहीं तो पौधा क्या होता है कई बार जैसे हम कटिंग करते हैं तो डाई बैक के कारण पौधा आपका ख़राब हो सकता है। अब देखिए मैंने अपने सभी जैसे यहाँ पे मैंने गुड़हल, काला इग्जोरा, जेट्रोपा, बेली फूल और टिकोमा वाइन, इन सब की कटिंग ले ली है। कनेर की मैं अभी कटिंग नहीं लगा रही हूँ, लेकिन आप इन सभी पौधों को इस समय कटिंग से बहुत ही ईजीली ग्रो कर सकते हैं। कनेर अब मैं, क्योंकि मेरे पास ये दोनों पौधे भी मैंने कटिंग से ही ग्रो, मैं दूसरे कलर की अगर मुझे कटिंग मिलती है तो मैं कनेर को ग्रो करूँगी कटिंग से। और इसके अलावा आप देखिए सब जितने भी अपने ब्रांचेस कट करी हैं, आप उसको ऐसे तीन तीन चार चार इंच के ऐसे कट पेंसिल टाइप की बना लीजिए। और ये ध्यान रखिएगा जो नीचे का पोर्शन होता है उसे ही, और वो जो पोर्शन हो उसके पास लीफ वाली नोट ज़रूर हो, क्योंकि वहीं से जो है जड़ें निकलती हैं। तो उस तरह से लेते हुए आप अपनी कटिंग तैयार कर लीजिए, अच्छी तरह से काट लीजिए। और अगर आपके पास रूटिंग हार्मोन हो तो वो यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं एलोवेरा जेल का ही यूज़ करती हूँ। तो इस समय मैं लगाने जा रही हूँ टोटल ये छः प्लांट है जिनकी कटिंग ये आलामांडा की है। दो कलर के आलामांडा है, दोनों आलामांडा मैंने लिया है कटिंग के लिए। और ज, आ, क्या, गुलाब की जो कटिंग मैं ग्रो कर चुकी हूँ, तो मैं लास्ट में टोटल बोलूँगी आप कितने प्लांट्स ग्रो कर सकते हैं इससे मैं कटिंग से ईजिली। अब, अब बात आती है कटिंग के लिए सॉइल प्रिपरेशन या इसे कहाँ लगाएँ। मैं तो नॉर्मली क्या करती हूँ, जो मेरे ऑलरेडी जो पौधे लगे हुए हैं, देखिए आप इसमें जेट्रोपा में मैंने ये कटिंग लगाई थी पहले, इन सब में ग्रोथ आ चुकी है, तो मैं उन्हीं पॉट में लगा देती हूँ जो थोड़े से ऐसे सेमी शेड में रखे हुए हैं। अगर आप ऐसा पॉट सेलेक्ट करें तो ये आप देखेंगे आपकी कटिंग बहुत अच्छे से चलेगा। आप ये देखेंगे कि अगर आपकी कटिंग हिले ना और ऐसी जगह पे रखें कि जहाँ स्टार्टिंग के टेन टू फिफ्टीन डेज इसे डायरेक्ट, इस समय तो बहुत तेज़ ही सन है, पहले इतना नहीं होता था मार्च के महीने में, सुबह शाम की धूप में भी कटिंग ग्रो हो जाती थी। लेकिन ये देखिए इस में मैं, ये मेरा जो डबल चांदनी का पौधा है, उसी में मैंने चारों तरफ़ कितनी सारी कटिंग ग्रो कर सक, रखी है। तो मैंने ये, मैं तो हमेशा यही करती हूँ, अपने पुराने पॉट के आसपास ही कटिंग लगा देती हूँ। नहीं तो आप इस तरह से एक पॉट लीजिए, थोड़ा सा हैवी हो, जिससे आपकी कटिंग जब आप लगा दें तो जब आपका पॉट अगर कभी मूव हो तो आपकी कटिंग हिले ना। तो इस तरह से और सिंपल सॉइल, गार्डन सॉइल के अंदर मैंने थोड़ा सा तीन चार मुट्ठी करीब बस इसमें कोकोपीट ऐड किया है, जिससे मॉइस्चर बना रहे। इसके साथ साथ जो मेरा ये क्रोटन का जो एक गमला है, इसके भी साइड में मैं अपनी बाकी कटिंग्स लगाऊँगी। मैं नॉर्मली यही करती हूँ अपने जो पुराने, क्योंकि क्रोटन सेमी शेड में ही रखा है तो इसी में मैं अपनी कटिंग लगा दूँगी और जो कटिंग ग्रो हो जाती है बाद में जब मैं इसे शिफ्ट करती हूँ तो यहीं से लेके फिर शिफ्ट कर देती हूँ। तो आप इस तरह से देखिए एलोवेरा में जो नीचे की तरफ़ का पोर्शन है, जहाँ नोड हो, वो अच्छी तरह से एलोवेरा में डिप करके और ये देखिए मैंने जो पानी था वो पहले ही दे दिया। मैं कटिंग लगाने के बाद पानी नहीं देती हूँ, जैसे सेम पौध लगाने के बाद भी पानी नहीं देती हूँ। मैंने अच्छी तरह से पानी दे दिया था और मेरी जो सॉइल है वो अच्छी तरह से मॉइस्ट बनी हुई है। तो बस अब इस तरह से मैं अपनी सारी कटिंग्स इसमें एलोवेरा में डिप करके लगा दूँगी। आप देखेंगे, आप जब भी मैं ये नहीं कहूँगी कि हंड्रेड परसेंट कटिंग आपकी ग्रो होगी, इसलिए आप हर पौधे की चार से पाँच कटिंग लगाइए, दो से तीन या हो हो सकता है पाँच में से चार कटिंग आपकी ज़रूर ग्रो हो जाएँगी। और थोड़ा सा पॉजिटिव एटीट्यूड, बस बात यही है कि आपकी जो कटिंग जिसमें लगा रहे हैं वो पॉट हिलना नहीं चाहिए और उसमें मॉइस्चर बना के रखिए। और स्टार्टिंग के fifteen day days twenty days जब तक आपको नई इसमें ग्रोथ ना नज़र आए, मतलब नया, नई लीव्स ना दिखने लगे उस अच्छी तरह से, तब तक उसे आप धूप में आप शिफ्ट ना कीजिएगा। तो आपकी जो जितनी भी कटिंग आप लगाएँगे परमानेंट पौधे की हंड्रेड परसेंट सक्सेसफुल होंगी। अब ये देखिए एक एक ब्रांचेस से मैंने काफ़ी सारी कटिंग्स बनाई हैं, तो उन ब्रांचेस की भी जो ऊपर की टिप है उस पर मैं फंजीसाइड ज़रूर लगा रही हूँ, नहीं तो वही है डाई बैक के कारण आपकी कटिंग ख़राब हो सकती है। अच्छी तरह से फंजीसाइड लगाइए और पहली बार जो आप अपने पॉट में पानी दे रहे हैं वो फंजीसाइड वाला ही पानी दीजिए, जिससे फंगस के कारण आपकी कटिंग जो है वो ख़राब ना हो। अब एक चीज़ और शेयर करती हूँ, कई बार जैसे मैंने ये बेली के पौधे में दो दिन पहले कटिंग की थी और उस समय मैं नहीं लगा पाई थी, तो आप अगर कटिंग इस तरह से लाएं और इन केस तुरंत नहीं लगा सकते हैं तो इस तरह से आप उन्हें पानी में रखिएगा, तब भी आपकी कटिंग बहुत अच्छे से चलेगी। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टिप्स है। अब मैं थोड़ा सा इसमें पानी दे रही हूँ फंजीसाइड मिला हुआ, क्योंकि ऑलरेडी इसमें मॉइस्ट था, जिस, जिससे जो सॉइल है वो जो आपका जो कटिंग है अच्छी तरह से पकड़ लेती है। तो आप रिज़ल्ट देख ही सकते हैं, ये भी मैंने दिखाया है। तो आप इजीली अपने गार्डन में कटिंग से बहुत सारे प्लांट ऐड कर सकते हैं। आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो प्लीज़ लाइक कीजिए, वीडियो अच्छी लगे तो शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सपोर्ट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching. अब मैं शेयर करूँगी सभी प्लांट्स के नेम। नंबर एक पे आलामांडा, सेकंड बेली फूल, सभी ये प्लांट कटिंग से ग्रो हो सकते हैं। बे राखी बेल, जेट्रोफा, गुड़हल गुड़हल में बहुत सारे कलर मिल जाएँगे। मॉस रोज़ या पोर्चुला का नौ बजिया, बोगनबिलिया, इसमें बहुत सारे कलर मिल जाएँगे। ये है कनेर, इसमें भी बहुत सारे कलर मिलेंगे। एक्जोरा, टिकोमा वाइन, विंका, इसमें भी आप बहुत सारे कलर ऐड कर सकते हैं। रोज़ को भी आप इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। और कुछ ये जाड़ों वाले हैं, ये है जो परमानेंट flowering plant है, geranium और गुलदाउदी, इन दोनों को भी आप मार्च में इजीली कटिंग से ग्रो कर सकते हैं।